गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा आज हम लोग लेके आ रहे हैं हमारा जो थर्ड चैप्टर चल रहा है, उस सीरीज में हम वीडियो नंबर थ्री लेके आ रहे हैं बेटा। आज हम लोग वीडियो नंबर थ्री लेके आ रहे हैं और आज वीडियो नंबर थ्री जो है उसके अंदर हमारा जो टारगेट है वो क्या है एक्चुअल में। लास्ट टाइम हम लोगों ने कंपैरेटिव INCOME STATEMENT उसके की थी और आज हम थर्ड वीडियो में लेके आ रहे हैं हम लोग जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इलस्ट्रेशन नंबर थर्टीन के बाद। अब हम COMMON SIZE STATEMENTS को लेके आ रहे हैं बेटा। COMMON SIZE STATEMENT क्या है, इसके ऊपर एक वन मार्कर क्वेश्चन भी क्या बनाया था, डिफाइन COMMON SIZE STATEMENT। ये पहले भी हम लोगों ने किया है, आप कॉलर की डेफिनेशन भी दे सकते हैं। COMMON SIZE STATEMENTS are accounting statement express in percentage of some base rather than rupee. ये कुछ बेसिस पे होते हैं। COMMON SIZE STATEMENT भी भी प्रिपेयर्ड फॉर इंट्रा और इंटर फर्म कंपैरिजन और COMMON SIZE STATEMENT prepare for the balance sheet as well as income statement. तो दो तरह के होंगे बेटा हमारे पास ये, और इनके ऊपर हम बिल्कुल डिस्कशन करेंगे। और ये एक तरह का हमारा वर्टिकल एनालिसिस होता है, वन मार्कर क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है वो हम बात करते हैं। यहाँ पे आएगी हमारे पास these amounts are further convert to percentage. एक कॉमन बेस से हम लोग कन्वर्ट करते हैं, प्रैक्टिकल देखेंगे तो पता लगेगा। Common base revenue from operation होता है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन होता है जब हम लोग क्या बनाते हैं, स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल बनाते हैं। और जब हम लोग, अ, कम, अ, क्या नाम है, COMMON SIZE balance sheet बनाते हैं तो जो टोटल बेस लिया जाता है वो बैलेंस शीट का टोटल लिया जाता है। तो ये आप इसको हाईलाइट कर लीजिए और आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो ये हम लोग करेंगे। तो उस टारगेट में आज हम लोग COMMON SIZE जो INCOME STATEMENT है उसका फॉर्मेट समझेंगे। पहले फॉर्मेट बिल्कुल सेम है, बिल्कुल रिपीट करेंगे, थोड़ा सा हमारा रिवीजन हो जाएगा और कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है हमारे पास। तो फॉर्मेट कंपैरेटिव स्टेटमेंट का जैसे बनाया था ऐसे COMMON SIZE STATEMENT का फॉर्मेट होगा। यहाँ पर्टिकुलर्स हैं, नोट नंबर हैं, दो ब-, हमारे पास जो कॉलम बनते थे प्रीवियस ईयर करंट ईयर का बनेगा। बस ये जो कॉलम है इसकी जो कैलकुलेशन है वो बदल जाएगी। यहाँ percentage of revenue from operation लेंगे हम लोग, यानी कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का हम क्या लेंगे, जो है परसेंटेज है वो सारे इन कॉलम के अंदर लिख देंगे और यहाँ पे भी लिख देंगे। कैसे करेंगे मैं एक एग्जांपल के थ्रू बताऊंगा। पहले मैं आपको फॉर्मेट बताना चाहूँगा यहाँ पे ताकि आपको क्लियर हो जाए। तो फॉर्मेट आप देखेंगे मेरे साथ साथ, फॉर्मेट शुरू हो उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ INCOME STATEMENT हम पहले भी कई बार कर चुके हैं। तो मैं चाहूँगा हर बार मैं हर वीडियो में कोशिश करता हूँ कि आपको मैं INCOME STATEMENT का एक बार फॉर्मेट दे दूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। बार बार अब इन चीज़ों को हम रिवाइज़ कर रहे हैं। छत पर चढ़ी एक फीमेल दबंग ऑफिसर, क्या पीने के लिए, आरओ का पानी पीने के लिए। यही फॉर्मेट यहाँ पे भी आएगा। कैसे बनेगा मैं आपके सामने यहाँ बनाने जा रहा हूँ वीडियो नंबर थ्री के अंदर में। तो देखेंगे बेटा, हेडिंग डालेंगे हम लोग, क्या बेटा ये क्या है, format of COMMON SIZE INCOME Statement का हम फॉर्मेट कैसे बनाएंगे? बिल्कुल बनेगा फॉर द ईयर एंडेड, दो साल दे रखेंगे, इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस एंड इकतीस मार्च दो हज़ार बीस। ये हमारा फॉर्मेट है और ये बुक में भी फॉर्मेट दे रखा है, three point two zero page पे दे रखा है और ये हमारी थर्ड वीडियो है। आप देख सकते हैं ये फॉर्मेट है, आप इस चाहें तो उसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, लेकिन मैं अपने तरीके से इस फॉर्मेट को बनाऊंगा, वो भी आप देखेंगे। तो जैसे हम करते आ रहे हैं वैसे काम यहाँ भी करेंगे। जैसे हम पहला कॉलम यहाँ बनाते हैं, दूसरा नोट नंबर का बनाते हैं, और यहाँ पे भी हम लोग क्या बनाते हैं, ये बिल्कुल ही चार कॉलम बनाएंगे हम लोग एक्स्ट्रा। वो कैसे बनाएंगे, ये थोड़ी सी लाइन मैं बड़ी करना चाहूँगा, तो ये हमारी लाइन बन गई, कोई दिक्कत नहीं है, इसको ठीक कर लेना, ये लाइन कुछ भी नहीं है। पर्टिकुलर्स लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे नोट नंबर लिखेंगे, जैसे अभी तक हम लेके आ रहे हैं। यहाँ पे हम प्रीवियस ईयर और उसके फिगर लिखते थे हम लोग यहाँ पे, तो बिल्कुल यहाँ पे हम लिखेंगे आ, जैसे पहले लिखा करते थे प्रीवियस ईयर और करंट ईयर, बिल्कुल यहाँ पे लिखेंगे हम लोग। तो यहाँ हम लोग लिख देते हैं, इसको थोड़ा सा हम बदलाव कर सकते हैं यहाँ पे, वैसे चल जाता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हम एब्सोल्यूट अमाउंट लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस का लिखेंगे, यहाँ इकतीस मार्च दो हज़ार बीस का हम लिख देंगे, और परसेंटेज ऑफ आर एफ ओ, यहाँ पे एक वर्ड लिख देंगे हम लोग, क्या कॉमन नहीं डाल देंगे, percentage of R F O. R F O का मतलब क्या है, revenue from operation, percentage of R F O, revenue from operation. यहाँ पे लिखेंगे वो इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस और यहाँ पे लिख देंगे इकतीस मार्च दो हज़ार बीस करके हम लोग लिख देंगे। तो ये कॉलम हमारा बदल गया। पहले यहाँ पे लिखते थे हम एब्सोल्यूट चेंज और परसेंटेज चेंज, लेकिन यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखने वाले हैं परसेंटेज ऑफ आर एफ ओ लिख देंगे दो हज़ार उन्नीस के लिए और दो हज़ार बीस के लिए। ये परसेंटेज की फॉर्म में होगा, ये भी परसेंटेज की फॉर्म में होगा। तो जैसे हम पहले करते आ रहे हैं वैसे यहाँ पे लिखेंगे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। पहले हम इन दो कॉलम को ही तैयार करेंगे। मैं आपको फॉर्मेट लिखवा रहा हूँ फिर से, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, इसमें क्या ऐड करेंगे बेटा हम लोग, अदर इनकम, आपको मालूम है। इन दोनों को ऐड करने के बाद ये हमारा पहला पड़ाव आएगा, जिसको क्या बोलते हैं हम बेटा, टोटल रेवेन्यू। फिर यहाँ पे हम क्या लेते हैं बेटा, एक्सपेंसेस लिखते हैं। एक्सपेंसेस लिखने के लिए हमने बताया था, ये तो हमने आर ओ बताया था, आर ओ का पानी पीने के लिए छत पर चढ़ी एक फीमेल दबंग ऑफिसर। तो सी पे क्या लिखेंगे बेटा, yes, cost of material consume. P का मतलब क्या होता था, purchase of stock in trade. Question में दे रखे होंगे तो उनको उतार देंगे और इसी ऑर्डर में लेके चलेंगे। सी का मतलब चेंज इन इन्वेंट्रीज, और ई का मतलब है एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस है। एफ का मतलब क्या है बेटा, फाइनेंस कॉस्ट है। डी का मतलब क्या है, डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन। ओ का मतलब क्या होगा, अदर एक्सपेंसेस। इन सारे एक्सपेंसेस को ऐड करेंगे तो हम बी पे पहुंचेंगे, जिसका नाम दिया मैंने टोटल एक्सपेंस। तो हमेशा टोटल रेवेन्यू में से हम टोटल एक्सपेंस को माइनस करेंगे तो हम कहाँ पहुँच जाएंगे, यस, उसको बोलेंगे हम लोग profit before tax A minus B. और इसमें से हमेशा क्या लेस करेंगे हम बेटा, टैक्स को लेस करेंगे और हम कहाँ पहुँच जाएंगे, टैक्स का अमाउंट को लेस करने के बाद यहाँ जो अमाउंट आएगा उसमें से टैक्स का अमाउंट लेस करेंगे तो आ जाएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। ये हमारी जर्नी होगी। तो यहाँ पे कैसे हम परसेंटेज को कन्वर्ट करते हैं वो हम लिखते हैं, छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए ये फिगर हमारे पास दस लाख रुपए की है और अदर इनकम मेरे पास एक लाख रुपए की है, कितना हो गया ये ग्यारह लाख रुपए हो गया। अब मैंने ये सारे एक्सपेंसेस देखे, कॉस्ट ऑफ मेटल कंज्यूम्ड कितना है मेरे पास, ये मेरे पास दो लाख है, ये मेरे पास एक लाख है, ये मेरे पास एक लाख पचास हज़ार है, ये मेरे पास पचास हज़ार है मान लीजिए, ये मेरे पास तीन लाख रुपए है, ये मेरा अस्सी हज़ार रुपये है, ये मेरा बीस हज़ार रुपये है। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी ये सारे दे रखे हुए क्वेश्चन में, तो दो और एक तीन और डेढ़ साढ़े चार पाँच और तीन आठ और एक, ये नौ लाख रुपए के टोटल एक्सपेंसेस हो गए। ग्यारह लाख में से नौ लाख माइनस करेंगे, ये दो लाख आ गए। टैक्स का रेट मान लीजिए फोर्टी परसेंट है तो कितना आ जाएगा अस्सी हज़ार और ये आ जाएगा एक लाख बीस हज़ार, क्योंकि दो लाख पे ही टैक्स निकालते हैं। अब करना क्या है मुझे, ऐसे मुझे इस साल के फिगर दे रखे होंगे, बिल्कुल उतार दूंगा मैं। यहाँ पे कंपैरिजन नहीं करना, यहाँ पे क्या करना है, परसेंटेज ऑफ आर एफ ओ, सारे फिगर को दस लाख से डिवाइड करेंगे। समझ लीजिए यही माई बाप है, माई बाप का मतलब कि सारी फिगर यहाँ दस लाख से डिवाइड होंगे, यानी कि सब चीज़ों को हम दस लाख से डिवाइड करेंगे। तो पहली जो फिगर है दस लाख डिवाइडेड बाय दस लाख इंटू हंड्रेड, यानी क्या फॉर्मूला बना, फॉर्मूला क्या बना, यानी कि ये जो आइटम है मैंने लिखा है यहाँ पे दस लाख डिवाइडेड बाय दस लाख इंटू हंड्रेड। तो पहला तो फिक्स कर लो, पहला तो कितना आने वाला है बेटा, यहाँ पे इस कॉलम में पहला तो ये हंड्रेड परसेंट ही आ जाएगा आपका। उसके बाद फिर मैं एक लाख को किससे डिवाइड करूँगा, दस लाख इंटू हंड्रेड, ग्यारह लाख डिवाइडेड बाय दस लाख इंटू हंड्रेड, दो लाख डिवाइडेड बाय दस लाख इंटू हंड्रेड, एक लाख डिवाइडेड बाय दस लाख इंटू हंड्रेड, सारे फिगर को दस लाख से डिवाइड करूँगा, यानी कि सबको मैं एक बेस पे कन्वर्ट कर रहा हूँ। इसीलिए स्टेटमेंट का नाम बना COMMON SIZE INCOME STATEMENT। और COMMON SIZE के INCOME STATEMENT में जो बेस क्या है वो हमेशा क्या होगा, परसेंटेज ऑफ आर एफ ओ होगा। तो यानी कि सारे फिगर को हम डिवाइड करेंगे। अब एक लाख को डिवाइड करो दस लाख से, कितना आ गया, दस परसेंट आ जाएगा। ग्यारह लाख डिवाइडेड बाय दस लाख इंटू हंड्रेड कितना आ जाएगा? सर एक सौ दस परसेंट आ जाएगा। अब दो लाख डिवाइडेड बाय दस लाख इंटू हंड्रेड, ये मैं करके नहीं दिखा रहा बेटा, आप कहोगे सर ये भी करके दिखाओ, दो लाख डिवाइडेड बाय दस लाख इंटू हंड्रेड, तो ये तो कट जाएगा बेटा, दो लाख वन जा फाइव ट्वेंटी परसेंट आ गया। मतलब एक बार कर लीजिए आप इसको, इजीली हम कर सकते हैं। ठीक है, कितना आ जाएगा ये, ये कैलकुलेशन आप खुद कर लेंगे। ट्वेंटी परसेंट, फिर कितना आएगा टेन परसेंट, डेढ़ लाख डिवाइडेड बाय करेंगे पंद्रह परसेंट, पाँच परसेंट, यानी परसेंटेज पर तीस परसेंट, आठ परसेंट, दो परसेंट, यानी सबको मैंने दस लाख से डिवाइड कर दिया। अब नॉर्मल है, अब इनका टोटल लगाओ इन सारी परसेंटेजेस का, या मत लगाओ ना, सीधा नौ लाख को तो डिवाइड करना दस लाख से करोगे तो भी वो आएगा नाइन्टी परसेंट आ गया। अब देखो ये हमारा हंड्रेड एंड टेन परसेंट आ रहा था, यहाँ पे कितना आ रहा था बेटा, ये दस परसेंट ऊपर आना था, ये यहाँ लिखते समय हम लोगों ने यहाँ एक सौ दस परसेंट यहाँ लिख दिया था, ये यहाँ आना था। अब इसको माइनस करो, दो लाख डिवाइडेड बाय दस लाख, दिमाग ही को लगाओ ट्वेंटी परसेंट, आठ लाख डिवाइडेड बाय अस्सी हज़ार डिवाइडेड बाय ये आठ परसेंट, ये कितना आ जाएगा बारह परसेंट आ जाएगा। यानी सारे फिगर को मैंने किससे डिवाइड कर दिया है, यहाँ पे मैंने सबको दस लाख से डिवाइड कर दिया है। I hope I am clear. तो इससे हम डिवाइड करते जाएंगे और यहाँ पे सिंपल कैलकुलेशन चल जाती है परसेंटेज में, यानी कि इसमें तो इसको माइनस करोगे तो यही आएगा, ट्वेंटी का फोर्टी परसेंट एट होता है, एट माइनस करोगे बारह आएगा, यानी सिंपल यहाँ पे अर्थमेटिक भी यहाँ पे फॉलो हो जाती है सारे फिगर को दस साल से, यानी कि इसके लिए दो सालों की ज़रूरत नहीं है, एक साल भी हो सकता है कई बार एग्जाम में एक ही साल का दे दे आपको, ख़त्म कहानी। दो हज़ार बीस के फिगर भी दे रखे होंगे आपको ऐसे यहाँ पे, यानी कि अब मान लीजिए यहाँ पे जो फिगर लिखी हुई है वो लिखी हुई है बीस लाख रुपए। अब यहाँ पे जितनी भी फिगर होंगी सबको किससे डिवाइड करेंगे, बीस लाख से डिवाइड करेंगे, इंटू हंड्रेड कर लेंगे। यानी फिर से बता देता हूँ, सारे फिगर को हम किससे डिवाइड करेंगे, हम लोग अब दो हज़ार बीस के लिए हम लोग बीस लाख से डिवाइड करेंगे। एक न्यूमेरिकल करके देखेंगे तो आपको थोड़ा बेहतर तरीके से समझ में आएगा। यानी सारे फिगर को बीस लाख से डिवाइड करेंगे। छोटा सा एग्जाम्पल लिया मैंने, यहाँ बीस लाख लिखा हुआ है, मान लीजिए यहाँ चार लाख लिखा हुआ था, यहाँ आपका लिखा हुआ दो लाख लिखा हुआ है, यहाँ यहाँ पे यहाँ पे भी चार लाख लिखा हुआ है, यहाँ कितना हो गया, ये चौबीस लाख हो गया आपका। अब बीस लाख डिवाइड बाय बीस लाख करोगे तो ये तो फिक्स ही हंड्रेड परसेंट आएगा। अब ये चार लाख था मेरा, चार लाख डिवाइड बाय बीस लाख बीस परसेंट, चौबीस लाख डिवाइड बाय बीस लाख एक सौ बीस परसेंट, चार लाख डिवाइड बाय बीस लाख ये आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट। तो ऐसे हम लोग परसेंटेज में निकालते जाएंगे, यानी कि सबका हमारा कॉमन बेस हो गया आर एफ ओ। इससे पता क्या लगता है, इससे पता लगता है कि भाई हमारी सेल का कितना परसेंट इनकम है, सेल का कितना परसेंट हमारी कंजम्पशन है, सेल का कितना परसेंट हमारा स्टॉक है, सारी चीज़ें सेल में कन्वर्ट हो गई हैं, यानी कि आर एफ ओ में। ये इस तरीके से हमें इस कॉन्सेप्ट को समझना था। अब एक न्यूमेरिकल लेके आएंगे आप, तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा। यहाँ मैंने कोई फिगर नहीं लिखी है, ये एक हम लोगों ने कॉमन फॉर्मेट किया था। चलेंगे तो इन सब चीज़ों को हम ऑर्डर में अरेंज कर लेंगे। पहले हमेशा ये दो फॉर्मेट बना लेंगे हम लोग, उसके बाद सबको एक दस लाख से डिवाइड करेंगे, यहाँ बीस लाख से डिवाइड करेंगे, मतलब जो भी ये फिगर दे रखी होगी।
आ, हो सकता है इसके लिए दो सालों की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कंपैरेटिव में कंपैरिजन तभी होगा जब दो चीज़ें होंगी। यहाँ पे आपको एक साल के डाटा दे के भी दिया जा सकता है। एक बार ये सवाल ऐसा सी बी एस ई में पूछा गया था। ठीक है, अब एक इलस्ट्रेशन के थ्रू हम आगे बढ़ेंगे बेटा। ये आपको पेज का फॉर्मेट 3.20 पे दे रखा था बुक के अंदर में 3.20 पे। अब मैं यहाँ पे आपके सामने एक क्वेश्चन जरूर करके दिखाऊंगा। मैं यहाँ पे लेके आने वाला हूँ इलस्ट्रेशन नंबर 14 लेके आने वाला हूँ। इसमें क्या रखा है, prepare common size income statement for the profit and loss from the following information. एक हमें क्या बनानी है बेटा, COMMON SIZE STATEMENT बनानी है। तो COMMON SIZE STATEMENT पढ़ लेना बेटा, कई बार क्वेश्चन पे टूट पड़ते हैं, दो साल दे रखे हम कंपैरेटिव बना देते हैं। तो पहले पढ़ लेंगे क्वेश्चन में मांगा क्या गया है। कई बच्चे यही नहीं पढ़ते हैं और गलत कराते हैं। COMMON SIZE STATEMENT revenue from operation दे रखा है, उन्नीस बीस का ठीक कर लेंगे। अदर इनकम दे रखी है, purchase stock and trade, change inventory है दस हज़ार है, ब्रैकेट में पचास हज़ार है, अदर एक्सपेंसेस है, रेट ऑफ टैक्स भी है। तो पहले मैं चार कॉलम बना लेता हूँ, उसके बाद मैं काम करूँगा। तो यहाँ पे एक चीज़ बताऊँ मैं, मेरे लिए सब कुछ क्या है यहाँ पे, यहाँ मैं सारी फिगर साढ़े सात लाख से डिवाइड करूँगा, फिर किससे डिवाइड करूँगा, दस लाख से मैं करके दिखाऊँगा। तो यहाँ पे जैसे फॉर्मेट इन्होंने बनाया है, यहाँ पे इस तरह से करेंगे, ये सारी चीज़ें लिखेंगे हम लोग। 2019 के फिगर, 2020 के फिगर लिख लिए, ये दो कॉलम बना लिए। अब सारे फिगर को हम किससे डिवाइड करेंगे, ये है साढ़े सात लाख से। साढ़े सात लाख डिवाइड बाय साढ़े सात lakh into hundred, seventy five thousand divided by seven lakh fifty thousand. सारी दुनिया किससे डिवाइड हो रही है समझ लीजिए, साढ़े सात लाख से। देखो हंड्रेड आ जाएगा, ये टेन परसेंट आ जाएगा। Eight twenty five divide by seven fifty, six lakh divided by seven fifty, ten thousand divided by seven fifty, seventy five hundred divide by seventy five, seven lakh fifty thousand. तो ये परसेंटेज आ जाएगी। Six lakh seventeen thousand five hundred divided by seven lakh fifty thousand, this amount divided by seven fifty, this amount divide by seven fifty, this amount divide by seven fifty, और ये परसेंटेज मेरे पास आती जाएंगी, percentage of revenue from operation. ये हमारे पास तरह से निकल के जाएंगी, ये परसेंटेज में फिगर आ जाएंगी हमारे पास। ऐसे ही मैं दूसरे वाले में सात फिगर को किससे डिवाइड करूँगा, मैं दस लाख से डिवाइड करूँगा। लेकिन ये क्वेश्चन ज़रूर हम लिख के करेंगे, जो हमारी परंपरा रही है उसको बिल्कुल हम फॉलो करेंगे ताकि आपको आसानी रहे एग्जाम में। वैसे कंपैरेटिव ज़्यादा एग्जाम में आता है, लेकिन कुछ भी आ सकता है बेटा, उसके लिए हमें तैयार रहना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे COMMON SIZE, अंधे को भी नज़र आ जाए, अगर हाईलाइटर हो तो भैया इसको हाईलाइट कर लेते हैं, भैया COMMON SIZE है, कभी कंपैरेटिव बनाया हो। COMMON SIZE STATEMENT, COMMON SIZE STATEMENT of, COMMON SIZE STATEMENT of profit and loss, जो भी दे रखा है आपको क्वेश्चन में वो लिख देंगे, या INCOME STATEMENT लिखा हुआ है, profit and loss for the year ended. For the year ended क्या लिखा हुआ है बेटा, थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन और twenty, thirty first March nineteen and thirty first March twenty. अब इस तरह से फॉर्मेट बनाएंगे और रजिस्ट्रेशन नंबर अब फोर्टीन कर रहे हैं। ये कॉलम बनाया, ये नोट नंबर का बन जाएगा, और यहाँ पे इस तरह से हम चार कॉलम बनाएंगे, बिल्कुल फॉर्मेट सेम है। यहाँ पर्टिकुलर लिखेंगे, यहाँ नोट नंबर लिखेंगे, यहाँ ज़रूर हम एक वर्ड लिख देते हैं क्या, वहाँ पे एब्सोल्यूट अमाउंट करके कॉमन बना लेते हैं और यहाँ लिख देते हैं क्या, परसेंटेज ऑफ आर एफ ओ। यहाँ इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस, यहाँ इकतीस मार्च दो हज़ार बीस, यहाँ इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस, यहाँ परसेंटेज लगा देते हैं ब्रैकेट में, और इकतीस मार्च दो हज़ार ये परसेंटेज। तो पहले तो हम वही हमारे स्टार्टिंग वाले कॉलम तैयार करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे जो हमें दे रखा है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। ऑर्डर हमें फॉलो करना पड़ेगा, अगर चीज़ आगे पीछे भी दे रखी है। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना दिया हमें, ये सात लाख पचास हज़ार दे रखा है, ये यहाँ पे दस लाख दिया हुआ है, वो हमने उतार दिया। उसके बाद हमें अदर इनकम दे रखी है बेटा, अदर इनकम कितनी कितनी दे रखी है, हमें पिचहत्तर हज़ार और एक लाख दे रखी है, तो पिचहत्तर हज़ार और एक लाख दिख दिए। अब ये मालूम है टोटल करना पड़ेगा, ये आप आपको खुद आपको सोचना है, आपको फॉर्मेट आपको मालूम ही है। टोटल रेवेन्यू आ जाएगा ये कितना, eight lakh twenty five thousand, और ये ग्यारह लाख आ जाएगा। फिर यहाँ पे लेस करते हैं हम लोग क्या, जो भी एक्सपेंसेस हैं उनको भी ऑर्डर में लिखेंगे, अगर ऑर्डर में नहीं है तो वैसे ऑर्डर में दे रखे हैं हमें। छत पर चढ़ी फॉर्मेल दिव्यांग ऑफिसर के हिसाब से। Purchase of stock in trade वो हमें कितना कितना दे रखा है वो हम लोग देख लेते हैं। वो दे रखा है दस हज़ार, और ये नेगेटिव में आ गया होगा तो ब्रैकेट लगा दिया पचास हज़ार रुपये। अगला क्या दिया हुआ है मुझे, अदर एक्सपेंसेस नहीं, change in inventory. Change inventory मेरे को लग रहा है मैंने है ना अमाउंट उल्टे लिख दिए हैं, ये छः लाख रुपए है बेटा, ये कोई बात नहीं, देखो ये ध्यान रखना पड़ेगा, ये छः लाख रुपए हैं या सात लाख पचास हज़ार है, समय पे पता लग गया। ये दस हज़ार है, ब्रैकेट में पचास हज़ार है। फिर यहाँ पे आपको अदर एक्सपेंस दे रखा था क्वेश्चन में सेवेंटी फाइव पॉइंट दस हज़ार। अब आपको टोटल एक्सपेंस नहीं दे रखे तो आपको एक काम करना पड़ेगा, ये ये दूसरा पड़ाव आता है, यहाँ पे हम लिखते हैं क्या बेटा, टोटल एक्सपेंस लिखेंगे हम लोग। ये कितना आ जाएगा बेटा मेरा टोटल एक्सपेंस ये आ जाएगा छः लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ, और यहाँ टोटल करा मैंने, ये आ गया मेरा ये दिस प्लस दिस, ये मैं नेगेटिव में है तो अल्टीमेटली सात साठ पचास हज़ार गया, सात लाख दस हज़ार आ गया। अब यहाँ लिखेंगे माइनस टैक्स करेंगे, टैक्स का रेट हमें क्वेश्चन में पचास पचास परसेंट दोनों साल में सेम ही दे रखा है, तो टैक्स आ जाएगा मेरा निकल के नहीं छः सत्रह पाँच सौ का मुझे आधा करना पड़ेगा। हाँ कैलकुलेशन बढ़ जाती है लेकिन एग्ज़ाम में कैलकुलेशन आसान ही आती है मेरे मेरे पास। ये मैंने इसका फिफ्टी परसेंट निकाला। आ, एक काम करना था मुझे, यहाँ मेरे पास अभी टोटल एक्सपेंस आया है, अभी मुझे क्या निकालना था बेटा, प्रॉफिट निकालना था बिफोर टैक्स, वो मैंने निकाला नहीं है। तो ए माइनस बी देखो जैसे मैंने ये काम छोड़ दिया था, आप ध्यान रखेंगे अभी माइनस होगा, आठ लाख पच्चीस हज़ार में से छः लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ माइनस करूँगा तो आ गया एक लाख तीन हज़ार सात सौ पचास, नहीं ये कर लेते हैं, आठ, ये आएगा दो लाख दो लाख सात हज़ार पाँच सौ रुपये। कैलकुलेशन ज़रूर देखेंगे। ग्यारह लाख में से सात लाख और कितना आया था हमारा, ये दस हज़ार आया था। ग्यारह लाख में सात लाख दस हज़ार गया, तीन लाख ये आ जाएगा मेरा नब्बे हज़ार आएगा। अब टैक्स माइनस करूँगा मैं, टैक्स मेरा फिफ्टी परसेंट है तो उसका जस्ट आधा हो जाएगा, one zero three seven five zero minus करूँगा तो वही आ जाएगा वन जीरो थ्री, ये आ जाएगा profit after tax, profit after tax, और ये वन फोर्टी फाइव आ गया, माइनस किया, ये भी वन फोर्टी फाइव आ गया। इतना मैं कर चुका हूँ। ये यानी कि ये काम तो मेरा सिंपल है। अब मेरी मर्जी में कंपैरेटिव बना हुआ COMMON SIZE, लेकिन यहाँ क्या मांगा गया है, COMMON SIZE मांगा गया है। तो बस करना क्या है, सबसे पहले उठा लो किसको, बस यहाँ पहले इस वाले साल का काम करेंगे सात लाख पचास हज़ार, यानी कितना करने के बाद सात लाख पचास हज़ार से सारे फिगर को डिवाइड कर लो। तो पहला तो लिख लिया करो फिक्स है सौ परसेंट है, seventy five thousand divided by सात लाख पचास हज़ार इंटू हंड्रेड। तो फॉर्मूला फॉर्मूला लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस this upon this into hundred ये आ जाएगा दस परसेंट आ जाएगा। अब आठ लाख पच्चीस हज़ार डिवाइडेड बाय सात लाख पचास हज़ार इंटू हंड्रेड, जैसे बोल रहा हूँ मैं hundred and ten percent. Formula क्या बना है, कोई भी आइटम ले लेंगे, अपॉन में क्या करेंगे, अपॉन में क्या लेंगे, R F O into hundred आएगा। सिंपल लॉजिक ये है। यहाँ पे कोई भी आइटम आ जाएगा जिसका भी आपको परसेंटेज निकालना है वो यहाँ आ जाएगा, अपॉन में R F O into hundred, ये हमारा फॉर्मूला बना। तो छः lakh divided by R F O ये है इंटू हंड्रेड, तो छः लाख डिवाइड बाय सात लाख पचास हज़ार। आप एक काम करेंगे, कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, एग्जाम में कैलकुलेशन आपकी आसानी आएगी। फिर दस हज़ार divided by R F O into hundred करेंगे, ये आप करेंगे तो ये फिगर आएगी one point three three percent आएगी। फिर आप सेवेंटी फाइव हंड्रेड से करेंगे वो वन परसेंट आ जाएगी। अब छः लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ को डिवाइड करेंगे सात लाख पचास हज़ार इंटू हंड्रेड, या इन तीनों परसेंटेज का टोटल भी लगा लो, थोड़ा आसान हो जाता है। यहाँ पे eighty, eighty one, eighty two, eighty two point three three आ गया। यहाँ पे सिंपल आपका मैथमेटिक्स चल जाता है। ये हंड्रेड एंड टेन में से इसको माइनस कर लो, अगर, अगर आपको यहाँ डिवाइड करने में दिक्कत आ रही है तो वो वही बनेगा, ये बनता है twenty seven point six seven बनता है। और अब twenty seven point six seven का फिफ्टी परसेंट निकाल के माइनस कर लो या this upon this कर लो, तरीका तो यही है, लेकिन यहाँ सिंपल कैलकुलेशन भी आपकी बन जाती है। तो ये थर्टीन पॉइंट एट थ्री आता है, तो माइनस करेंगे तो ये थर्टीन पॉइंट एट थ्री या एट फोर बच जाएगा हमारे पास। सेम यहाँ पे सारे फिगर को किससे डिवाइड करूँगा बेटा, मैं दस लाख से डिवाइड करूँगा तरीके से, शॉर्टकट जरूर बता दिया है। दस लाख से डिवाइड करेंगे कितना आएगा बेटा, ये ये हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, ये आपका टेन परसेंट आ जाएगा, ये हंड्रेड एंड टेन। सर ये तो हमेशा यही आते हैं कि बाई चांस है। अब सात लाख पचास हज़ार डिवाइड बाय कितना करेंगे आप, दस लाख, ये सेवेंटी फाइव परसेंट, ये ब्रैकेट में है तो ये ब्रैकेट में पाँच परसेंट आ जाएगा। दस हज़ार डिवाइड बाय दस लाख करेंगे ये आपका वन परसेंट आ गया। अब यहाँ टोटल लगा के भी काम चल जाएगा। Seventy five one seventy six seventy six में तो फाइव गया माइनस में था। Seventy one percent hundred and ten में तो सेवेंटी वन गया, आसान हो जाएगा थर्टी नाइन परसेंट। और इसका कितना परसेंट टैक्स रेट है? फिफ्टी परसेंट तो नाइनटीन पॉइंट फाइव आ गया। ये हमारा नाइनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। तो कैलकुलेशन थोड़ी सी यहाँ पे आसान हो जाती है आपको, क्योंकि वहाँ पे जब परसेंटेज होते थे वहाँ पे आपको हर बार निकालनी पड़ती थी, यहाँ पे आपका थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये हमारा कंपैरेटिव जो income statement है उसका हमने illustration नंबर फोर्टीन किया है। तो इस तरह के सवाल भी सी बी एस ई में पूछे गए हैं, लेकिन कंपैरेटिव ज़्यादा पूछे जाते हैं। और ये यहाँ पे सबका एक कॉमन बेस लिया जाता है और यहाँ पे कॉमन बेस हम लोगों ने क्या लिया है, बार बार मैं कह रहा हूँ आर एफ ओ इंटू में यहाँ हंड्रेड कर देंगे, जो भी चीज़ होगी वो यहाँ आ जाएगी। अब दो इलस्ट्रेशन और हम डिस्कस करेंगे। Illustration नंबर फिफ्टीन है, from the following statement of P and L आपको ये चीज़ें दे रखी हैं, चारों कॉलम तैयार हैं, ये छाप दोगे आप और उन्नीस पहले आ जाएगा, बीस बाद में आ जाएगा। अब बताइए यहाँ पे सारे फिगर किससे डिवाइड होंगे? सर दस लाख से। यहाँ सारे फिगर किससे डिवाइड करेंगे? सर साढ़े बारह लाख रुपए से करेंगे। बस कुछ नहीं करना आपको, बिल्कुल आसान है। देखिए कि ऐसे ही किया गया है क्या। यहाँ पे सारे फिगर जो लिखे हैं पहले हमने लिख लिए हैं सबको। यहाँ पे हम लोगों ने पहले दस लाख को बेस मान के काम करा है, फिर मैंने फिर मैंने साढ़े बारह लाख के लिए दूसरा मार्कर यूज़ किया था, तो दूसरा मार्कर यूज़ कर लूँगा मैं। फिर सारे फिगर को हमने किससे डिवाइड किया, साढ़े बारह लाख से किया है। पहले वाले हमारे पहले हंड्रेड हंड्रेड आ ही रहे हैं, बिल्कुल हमारा वो सेम फॉर्मेट हम लोग यहाँ पे कर लेंगे। इससे पता लग जाता है कि हमारी सेल का देखो सेवेंटी टू परसेंट था, यहाँ पे ये कम हो गया सेल के कंपैरिजन में, ये सेल के कंपैरिजन में और कम हो गया है, ये सेल के कंपैरिजन में हमारे डेप्रिसिएशन बढ़ गया है, फिर ये बड़ी चीज़ चीज़ बढ़ गई है, ओवरऑल चीज़ हमारी कम हो गई। तो इस तरह का हम एनालिसिस करते हैं। यहाँ पे इन्होंने एनालिसिस लिखा है, पर इस तरह का एनालिसिस हमारे एग्जाम में नहीं आता है, बट आपको बनाने के लिए आता है, बट आपको पता होना चाहिए ये आखिर हो क्या रहा है। यहाँ पे हम एनालिसिस एंड कमेंट्स में लिख सकते हैं, यानी कि बना तो दिया, बनाने का फ़ायदा ही हुआ। Purchase of stock and trade and change in inventory stock had decrease from seventy five to eighty percent, हमारा seventy five to eighty percent purchase stock in trade and purchase of stock in trade देखो इधर रखा था आपका, ये आपका डिक्रीज हो गया seventy five to sixty eight percent लिखा उन्होंने ओवरऑल। फिर उन्होंने लिखा है दोनों का मिला के लिख दिया है, एफिशिएंट यूज करना चाहिए, वो हमारे इतना नहीं है। Illustration नंबर सोलह कर लेते हैं। यहाँ पे आपको दे रखा है कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दे रखा है, अदर इनकम दे रखा है, cost and medical employee benefit expenses, other expenses. इन्होंने कहा other expense include provision for tax eighty thousand for the year ended this and this. अब उसके अंदर वो इंक्लूडेड हैं अदर एक्सपेंसेस में, तो क्या करेंगे अदर एक्सपेंस में तो उसको हटा देंगे हम लोग, और क्या करेंगे, जैसे एक लाख अस्सी हज़ार के हैं, ये एक चालीस है, एक अस्सी में कितना इंक्लूड है, अस्सी हज़ार इंक्लूड है, तो हमारा अदर एक्सपेंस कितना रह जाएगा वो निकाल लेंगे। ये दो हज़ार उन्नीस का है और एक लाख रुपये दो हज़ार बीस का है, तो ये दो हज़ार उन्नीस का, तो ये वो इसका है, तो दो हज़ार उन्नीस वाला देख लेते हैं। दो हज़ार उन्नीस वाला ये था, एक चालीस में से कितना चला जाएगा, अस्सी साठ हज़ार रुपये रह जाएगा, और ये कितना रह जाएगा बेटा, अस्सी हज़ार रुपये रह जाएगा।
तो हम लोग चेक कर लेते हैं, साठ हज़ार अस्सी हज़ार रह जाएगा तो हम बिल्कुल बना लेंगे। तो यहाँ पे अदर एक्सपेंसेस का अमाउंट में चेंज आ जाएगा, ज़बरदस्ती की एडजस्टमेंट दे दी है। फिर वही करा हम लोगों ने, हमने सेल का फिगर देखा है यहाँ पे कितना कितना दे रखा है, आठ लाख और दस लाख, उन्नीस का आठ लाख है, बीस का दस लाख है। तो यहाँ सारे फिगर को हमने आठ लाख से डिवाइड करना है और यहाँ सारे फिगर को हमें किससे डिवाइड करना है बेटा, दस लाख रुपए से डिवाइड करना है। और इस तरीके से हम लोग ये common size statement of profit and loss बना देंगे। अब आपका होमवर्क दे रहे हैं हम लोग ये तीन इलस्ट्रेशन करने के बाद। जो आपका होमवर्क है वो क्या है बेटा, बुक के अंदर में आपको इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेंटी वन बनेगा जिसमें COMMON SIZE STATEMENT बनाना है आपको। तो आप बिल्कुल वादा करेंगे ये ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आपको करना ही करना है। इसके बाद आप ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन भी हो सकता है, आप बिल्कुल सिंपल तरीके से यहाँ पे COMMON SIZE STATEMENT मांगा गया है। ट्वेंटी थ्री में भी यही मांगा गया है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आप करके दिखाएंगे, मैंने मार्क कर दिया जो करने वाला है। ट्वेंटी फाइव भी एक बार करके दिखाएंगे, यहाँ भी वो एडजस्टमेंट दे रखी है तो वो आप कर लेंगे। एक्सपेंसेस इंक्लूड है तो कोई एडजस्टमेंट नहीं, वहाँ से माइनस करके वहाँ शिफ्ट कर लेंगे। तो ये तीनों के तीनों क्वेश्चन आप इजीली यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद लास्ट टॉपिक हमारा आएगा COMMON SIZE BALANCE SHEET का आएगा, वो हम अगली वीडियो के अंदर लेके आएंगे। Thank you so much बेटा। उसके अंदर के बैलेंसिंग फिगर के क्वेश्चन होते हैं तो इसी कंसेप्ट के हिसाब से आप अपनी बैलेंसिंग फिगर के क्वेश्चन भी ट्राई कर लेंगे। आप वादा करेंगे कि एक दो क्वेश्चन आप ट्राई करके ज़रूर देखेंगे बेटा। Thank you so much बेटा।